ये हमारे चैनल का अभी तक का सबसे महँगा लैपटॉप है। मतलब ऐसा नहीं हमने Alienware पहले रिव्यू नहीं कर रखा, पिछली जनरेशन का किया था, बट वो इतना महँगा नहीं था। ये तीन लाख दस हज़ार रुपए का है। यार तुम वीडियो छोड़ के चले जाते हो यार, देख तो लो। Welcome to the another episode of things we can't afford. भाई ये लैपटॉप्स की दुनिया का ऑडी मर्सिडीज है। याद है इंटेल ब्लॉग वाले इवेंट में हमने Alienware दिखाया था, मैंने कहा रिव्यू ज़रूर करने की कोशिश करेंगे। फाइनली it is here. और ये होता है फुल परफॉर्मेंस पैक। तो क्या करना है, बस डब्बा खोलना और जानते हैं इसके बारे में कैसा है लैपटॉप। तो ये प्लेन प्लेन सा बॉक्स है हमारा, पता नहीं रिटेल यूनिट ऐसी आएगी या कैसी आएगी। उसके अंदर से सुंदर सा एक और व्हाइट कलर का बॉक्स निकल जाता है। ओ भाई बहुत हैवी है। और यहाँ पे हमारे को एक चार्जर मिल जाएगा, ये 240 वाट का अडाप्टर मिलेगा इसके अंदर, एंड एक पावर कॉर्ड मिल जाएगी। अब आ जाता है हमारे मेन बॉक्स के ऊपर। ये हमारा Alienware X17 है, 17 मतलब 17 इंचेस वाला। ओ क्या ही भाई तगड़ा अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस। वाओ, ये हमारा लैपटॉप निकल गया इसके अंदर से। फुल पैकिंग भाई, तगड़ी पैकिंग कर रखी है। और यहाँ पे एक डब्बी सी दी है, डेफिनेटली इसके अंदर पेपर वर्क वगैरह होगा। हाँ कुछ पेपर पर्चे वर्चे दे रखे। ओ भाई क्या ही जबरदस्त लुक और क्या ही जबरदस्त लैपटॉप। यहाँ पे Alienware का लोगो बन रखा है, यहाँ पे 17 लिखा बड़ा बड़ा, और भाई सच में काफी बड़ा लैपटॉप है। ओ वाओ, इंटीरियर वेरी नाइस। जो हमारे लेटेस्ट Alienware लैपटॉप्स हैं वो इंटेल 12 जनरेशन के साथ आते हैं, और 12 जनरेशन का तुम्हें पता होगा DDR5 RAM support आता है, थंडरबोल्ट पोर्ट आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। और ये जो Alienware X17 है ये क्वाड फैन सेटअप के साथ आता है। ये पहला सा लैपटॉप मैं रिव्यू कर रहा हूँ जिसके अंदर चार फैन है, यूजुअली दो ही फैन होते हैं अंदर, जिसको बोल रहे हैं क्रायोटेक कूलिंग टेक्नोलॉजी। तो देखते हैं कितनी हमारे को कूलिंग में हेल्प करेगी। ऑब्वियसली भाई महँगा मसाला तो डेफिनेटली थर्मल्स अच्छे होने वाले हैं। और साथ ही में स्पेसिफिकेशन की बात कर लेते हैं, i seven twelve seven hundred H मिल जाता है इसके अंदर, जो हमारा फोर्टीन कोर्स ट्वेंटी थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है। R T X thirty seventy Ti मिल जाएगा 150 वॉट टीजीपी के साथ, जिसमें हमारा टर्बो बूस्ट इंक्लूडेड है। 32 जीबी रैम मिलती है डुअल चैनल में 4800 मेगाहर्ट्ज क्लॉक स्पीड वाली, जो हमारी DDR5 RAM है। 1 टीबी की जेन 4 एसएसडी आपको यहाँ पे मिल जाती है। रीड एंड राइट स्पीड आपके सामने आप देख लेना। WiFi 6E and Bluetooth version 5.2। Build and design से शुरुआत कर लेते हैं। ऊपर हमारे को प्लास्टिक बिल्ड में मिलता है, और ये जो कलर है हमारा लूनर लाइट कलर है ये। एंड इस लैपटॉप का वेट अराउंड थ्री केजीज है, तो भाई हल्का हिसाब किताब नहीं है, महँगा हिसाब किताब है। तो डेस्कटॉप Replacement मान लो आप इसको, क्योंकि परफॉर्मेंस में तो तगड़ा निकलने वाला है और ऊपर से भारी भारी भी है। ये किन लोगों के लिए बना हुआ लैपटॉप वो भी आपको आगे बताता हूँ। और इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है काफी स्टर्डी है, और यहाँ पे जो स्क्रीन वॉबल है ना मिलता ही नहीं है, क्योंकि इसके जो हिंजेस है भाई बहुत तगड़े हैं। और बिल्ड क्वालिटी की बात चल रही है तो कीबोर्ड फ्लेक्स हो या टॉप लिड फ्लेक्स हो, दोनों ही बिल्कुल है ही नहीं। और यहाँ पे पीछे हमारे को पोर्ट्स के आसपास एक लाइट बार मिल जाती है जो हंड्रेड एलईडी से बनी हुई है, और ये पूरी कस्टमाइजेबल है इसके Alienware सॉफ्टवेयर में जाके। एंड ऊपर जो हमारा Alienware का लोगो है ये भी ग्लो करता है, और ये भी हमारे लाइट्स के साथ साथ ही कस्टमाइज हो जाता है। एंड इवन जो इसका पावर बटन है उसके अंदर भी आपको लाइट मिल जाएगी। Then keyboard and track pad की बात कर लेते हैं। कीबोर्ड इसके अंदर आपको फुल साइज का नहीं मिलता, और इंटीरियर में ऊपर आपको यहाँ पे वेंट्स वगैरह मिल जाते हैं, ऊपर स्क्रीन के नीचे भी वेंट्स मिल जाते हैं, कीबोर्ड के बगल में भी वेंट्स मिल जाते हैं। तो देखा जाए तो वेंटिलेशन की कोई टेंशन ही नहीं है। और अगर पीछे से आप देखते हो तो पीछे से भी आपको यहाँ पे वेंट्स मिल जाएँगे लेफ्ट एंड राइट साइड में, और बॉटम में भी बड़े बड़े से हनीकॉम्ब डिजाइन के वेंट्स मिल जाते हैं। एंड नीचे हमारी स्पीकर ग्रिल मिल जाती है। Then keyboard and track pad, track pad का साइज मेरे को थोड़ा छोटा लगा, मतलब वैसे यूज करने में कोई दिक्कत नहीं होती, और वैसे भी gaming laptop है, एक्सटर्नली बंदा माउस ही लगाने वाला है, मतलब हाई एंड टास्क करने के लिए, बट स्टिल कभी कभी यूज करना हो उसके हिसाब से आप आराम से यूज कर सकते हो। फुली क्लिकेबल वाला ट्रैक पैड है। एंड सबसे तगड़ा हाईलाइट इसका कीबोर्ड, इसके अंदर आपको मैकेनिकल कीबोर्ड मिलता है और इसके अंदर चेरी एमएक्स कीज इन्होंने यूज करी है जिनका 1.8 mm का की ट्रैवल है, और कीबोर्ड की भाई फील बहुत तगड़ी है। एंड जब यहाँ पे मैकेनिकल की बात हो रही है, थोड़ी आवाज सुनवा दूं आपको। एंड ये जो हमारा कीबोर्ड है ये भी पर की rgb के साथ आता है और इसकी rgb फुल्ली कस्टमाइजेबल है इसके Alienware कमांड सेंटर सॉफ्टवेयर में। अब कीबोर्ड की लाइट्स हो या पीछे की लाइट हो या फिर लोगों की लाइट हो, सारी आप कस्टमाइज कर सकते हो, एक लाइट को छोड़ के जो इसकी चार्जिंग केबल पे है <laughs> वो भी कस्टमाइज हो जाती है, एकदम बढ़िया लेवल हो जाता। और सॉफ्टवेयर की बात हो रही है, Alienware कमांड सेंटर में आपको एफएक्स टैब मिल जाता है जहां पे आप इसकी सारी rgb वगैरह कस्टमाइज कर सकते हो। देन पावर मैनेजमेंट भी आपकी सारी इसके अंदर हो जाएगी। एंड यहाँ पे ओवरक्लॉकिंग के फीचर्स भी आपको मिल जाते हैं। अगर आप हाई एंड गेमिंग करने वाले हो या प्रोडक्टिविटी टास्क करने वाले हो तो आप ओवरक्लॉक कर सकते हो लैपटॉप को, उससे क्या है कि परफॉर्मेंस बूस्ट हो जाती है थोड़ी सी। Now talking about the ports, left side में आपको पावर इनपुट का पोर्ट मिलता है, राइट साइड में हमारे को हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो मिलता है, बाकी सारे इसके अंदर पीछे की तरफ मिलता है पोर्ट्स। पीछे में लेफ्ट साइड से अगर आपको बताऊं यूएसबी टाइप सी पोर्ट मिलता है थंडरबोल्ट 4 वाला, एंड 15 वॉट पावर डिलीवरी ये सपोर्ट करता है, प्लस डिस्प्ले पोर्ट 1.4 को भी सपोर्ट करता है। देन यहाँ पे हमारे को यूएसबी टाइप ए पोर्ट मिल जाएगा 3.2 जेन 1 वाला, ये पावर शेयर वाला है। पावर शेयर से मतलब आपको कोई फोन वोन चार्ज करना कुछ हो तो आपको ज्यादा अच्छा आउटपुट मिलेगा। Then RJ forty five LAN port मिल जाएगा। Then one more USB type C port 3.2 gen 1 वाला, ये भी हमारा पावर शेयर वाला पोर्ट है। और यहाँ पे HDMI 2.1 का पोर्ट मिल जाता है, यानी कि 4K 120 हर्ट्ज तक आप इससे आउटपुट ले सकते हो। Then USB type A 3.2 gen 1 port with power share, एक माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट और एक मिनी डिस्प्ले 1.4 का पोर्ट मिल जाएगा। तो एक लैपटॉप की अपनी डिस्प्ले होगी, आपको HDMI से आउटपुट मिल जाएगा, आपको मिनी डिस्प्ले पोर्ट से भी आउटपुट मिल जाएगा, तो आप इसे दो डिस्प्ले आउटपुट ले सकते हो। वैसे थंडरबोल्ट 4 से भी ले सकते हैं, बट उससे आपको आईजीपीयू पे शिफ्ट करना पड़ेगा लैपटॉप को, तब जाके आप ट्रिपल डिस्प्ले कर सकते हो, क्योंकि जो हमारा थंडरबोल्ट पोर्ट है वो सीपीयू से कनेक्टेड होता है। एंड यस, आईजीपीयू ईजीपीयू की बात कर रहा था, इसके अंदर आपको मक्स स्विच भी मिलता है, बट इसका मक्स स्विच आपको बायोस सेटिंग में मिलेगा। मेरा पर्सनल सजेशन है ब्रांड को कि आप Alienware कमांड सेंटर में दो, बायोस में आधे लोगों को पता ही नहीं लग पाता कि हाँ मक्स स्विच है या नहीं है, बट स्टिल मैंने बता दिया आपको। और HDMI हो या मिनी डिस्प्ले पोर्ट हो, आपको आउटपुट eGPU से ही मिलने वाला है। इसके अंदर 17.3 इंच की फुल HD IPS display है, जिसका रिफ्रेश रेट 360 हर्ट्ज का है, 1 मिलीसेकंड रिस्पांस टाइम है, 100% sRGB, 300 nits brightness, comfort view plus वाली डिस्प्ले है एंड एनवीडिया जी सिंक का भी सपोर्ट है। अब ये जो डिस्प्ले है ना, ये बेसिकली ई स्पोर्ट्स वालों के हिसाब से उन्होंने बनाई है, 360 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, क्योंकि इसका सीपीयू इतना पावरफुल है, जीपीयू इतना पावरफुल है, तो ई स्पोर्ट्स अगर आपको खेलना हो, ओहो बढ़िया स्वाद आ जाएगा। एंड बात आती है डिस्प्ले कलर एक्यूरेसी की, तो भाई तगड़े कलर्स हैं, 300 निट्स की ब्राइटनेस है जो कि इनफ है, 100% sRGB है। कंटेंट क्रिएशन के काम करने हो, कलर एक्यूरेसी वाले काम करने हो, मल्टीमीडिया अगर आपको देखना हो, डिस्प्ले कहीं भी आपको डिसअपॉइंट नहीं करने वाली। एंड यस, व्यूइंग एंगल्स वगैरह भी इसके बढ़िया है। और बैटरी बैकअप, इतना हाई स्पेक वाला लैपटॉप है तो बैटरी बैकअप इतना ज़्यादा अच्छा तो एक्सपेक्ट नहीं करेंगे। 87 वॉट आवर की बैटरी है वैसे इसके अंदर। बैटरी की वॉटेज तो कम नहीं है। और इसका बैटरी बैकअप आपको दो से ढाई घंटे का मिलेगा। वही आईजीपी मोड पे टेस्ट किया था मैंने बैटरी सेवर मोड पे लाइट वाइट ऑफ़ कर दी थी कीबोर्ड की स्क्रीन ब्राइटनेस फिफ्टी परसेंट तो दो से ढाई घंटे का बैकअप निकाल गया था। और इतने हाई परफॉर्मेंस लैपटॉप से बस इतनी ही उम्मीद कर सकते ज़्यादा मत करना। समझ रहे हो ना, एकदम भारी मशीनरी है।
और ये इसका वेबकैम टेस्ट है और माइक का टेस्ट है, कुछ ऐसी क्वालिटी आपको मिल जाएगी। 720p वाला है एंड क्वालिटी ठीक ठाक आपको मिल जाती है। कमेंट सेक्शन में बताओगे आप, हमें पता लगे आपको कैसी लगी।
और इसका वेबकैम विंडोज़ हेलो को भी सपोर्ट करता है, यानी कि फेस अनलॉक आप इसके अंदर लगा सकते हो। अब थोड़ी परफॉर्मेंस की बात कर लें, जिसके लिए आप ईगरली वेट कर रहे हो कि हाँ कैसी परफॉर्मेंस देगा। सिनेबेंच आर ट्वेंटी के स्कोर्स आपके सामने है seventeen thousand five eighty three multi core and single core score seventeen sixty three और ये कुछ गीकबेंच फाइव के स्कोर है, जो कि काफ़ी तगड़े हैं। क्रॉस मार्क का स्कोर आपके सामने है पीसी मार्क टेन में सेवन सेवन थ्री सेवन जो हमारा डे टू डे टास्क में यूज़ होता है उसको जज करने के लिए। और ये कुछ हमारे थ्री डी मार्क टाइम स्पाई के स्कोर्स हैं, जो आप वीडियो पॉज करके चेकआउट कर सकते हो। तो स्कोर से तुम्हें पता लग गया होगा कि तगड़ी मशीनरी है, वैसे भी i seven twelve seven hundred H है और उसके काफ़ी लैपटॉप हम रिव्यू कर चुके हैं तो परफॉर्मेंस आपको पता ही है। अगर आप कोडिंग वगैरह के लिए लेना चाहते हो कोडिंग वोडिंग आराम से इसके अंदर आप कर सकते हो। दूसरा, अगर आप एडिटर हो तो एडिटिंग फोर के लेवल की आराम से करो। थ्री रेंडरिंग एनिमेशन डिज़ाइनिंग कुछ भी करनी हो, क्योंकि एक तो आठ जीबी रैम वाला ग्राफिक कार्ड है प्रोसेसर तगड़ा है plus thirty two GB RAM है। तो सोचने की तो ज़रूरत ही नहीं है ना, आँख बंद करो, जो मर्ज़ी करो। इवन अगर आपको स्ट्रीमिंग करनी है म्यूज़िक प्रोडक्शन करनी है मतलब ओवरऑल फीचर पैक्ड लैपटॉप है। ये बेसिकली डेस्कटॉप Replacement के हिसाब से है। तो ऐसी कोई टेंशन ही नहीं है मतलब जो काम है ऐसे आँख बंद करा और चला लिया। नहीं, काम देखने के लिए तो आँख खोलनी पड़ेगी ना। और ये हमारा Alienware है gaming laptop है तो गेमिंग टेस्ट डेफिनेटली मन होगा देखने का। तो कुछ वही पाँच सात गेम टेस्ट किए हैं, अब उन पर नज़र मारो, फिर कंक्लूजन की बात करते हैं। पहला गेम हमारी लिस्ट पे वैलोरेंट वैसे टेस्ट करना बनता नहीं है बट स्टिल चलो कर देते हैं। और सारे के सारे गेम यहाँ पे टेन एटी टेस्ट हो रहे हैं, क्योंकि ten eighty three forty hertz वाला मॉनिटर है और हाई सेटिंग्स पे टेस्ट कर रहे हैं इस गेम को। और यहाँ पे हमारे को वही थ्री हंड्रेड के आसपास एफपीएस मिल रहा है, क्योंकि आई सेवन ट्वेल्व जनरेशन है इसके अंदर और i seven twelve seven hundred H में हमारे को इतने एफपीएस मिलते हैं, क्योंकि वैलोरेंट हमारी सीपीयू सेंट्रिक गेम है ना। और बाकी स्टैट्स आपके सामने थर्टी टू जीबी रैम है इसके अंदर डुअल चैनल में। तो उसके हिसाब से रैम कंजम्पशन आप देख सकते हो, बाकी टेम्परेचर्स वगैरह भी काफ़ी ठीक ठाक से है और मतलब बढ़िया परफॉर्मेंस निकाल के दे रहा है। Then we tested Warzone और वॉरजोन यहाँ पे टेस्ट हो रहा है हमारा हाई सेटिंग्स पे, जो बाय डिफ़ॉल्ट उठा लेता है और बैलेंस पे रखा हमने डीएलएसएस को। और वॉरजोन में यहाँ पे हमारे को वही हंड्रेड प्लस एफपीएस मिल रहा है हंड्रेड वन ट्वेंटी वन थर्टी के आसपास। उसके हिसाब से आप देख सकते हो रैम भी यहाँ पे हमारी एटीन जीबी के आसपास कंज्यूम हो रही है और टेम्परेचर्स भी यहाँ पे ठीक ठाक है। हाँ जीपीयू के टेम्परेचर आपको थोड़े ज़्यादा लगेंगे बट जीपीयू की वॉटेज भी वन ट्वेंटी वन थर्टी वॉट तक मतलब ड्रॉ कर रहा है। एंड यहाँ पे ओवरऑल एक्सपीरियंस जो रहेगा ना आपको तो तगड़ा रहेगा यार Alienware है मतलब फुल प्रीमियम बातचीत। उसके बाद हमारा प्यारा दुलारा जी टी फाइव इसको कैसे भूल सकते हैं हम? जी टी फाइव को हम टेस्ट कर रहे हैं, वही very high high settings ultra settings का जो एक मिक्सचर सा उठा लेता है ना लैपटॉप के हिसाब से। ये सेटिंग्स मैं वही इसलिए रखता हूँ क्योंकि दूसरे लैपटॉप्स भी यही सेटिंग पे टेस्ट हुए होते हैं तो आपको कंपैरिजन में दिक्कत नहीं आएगी। एंड यहाँ पे वो बढ़िया 170 180 एफपीएस हमारे को मिल रहे हैं और बाकी सारे स्टैट्स आपके सामने है, मैं क्या ही बोलूँ मतलब तगड़ी परफॉर्मेंस निकाल के दे रहा है भाई लैपटॉप यहाँ पे फील तो है भाई यूज़ करके। मज़ा तो आता है, ऊपर से डिस्प्ले इतनी तगड़ी है तो मतलब गेमिंग करके फील तो आ जाती है भाई Alienware पे। उसके बाद हमारा फोर्जा होराइजन 5 एंड इसको हम टेस्ट कर रहे हैं यहाँ पे एक्सट्रीम प्रीसेट पे, क्योंकि इससे ऊपर और कुछ है ही नहीं। और यहाँ पे एक्सट्रीम प्रीसेट पे हमारे को 80 प्लस एफपीएस मिल रहे हैं, इतनी उम्मीद थी 3070 ti से। एंड बाकी सारे स्टैट्स आपके सामने है, वही टेम्परेचर्स रैम ये वो वो आप चेकआउट कर ही सकते हो। देन हमारा फार क्राई सिक्स फार क्राई सिक्स को हम टेस्ट कर रहे हैं अल्ट्रा प्रीसेट में बिकॉज़ अल्ट्रा सबसे हाईएस्ट वाला है। फिडिलिटी एफएक्स को मैंने रखा है यहाँ पे ऑन एंड यहाँ पे फार क्राई सिक्स में भी भाई हंड्रेड प्लस एफपीएस मिल रहा है हमारे को अल्ट्रा सेटिंग्स पे मतलब नाइनटी हंड्रेड के आसपास।
तगड़ी परफॉर्मेंस निकाल के दे रहा है यार मतलब नो वर्ड्स देन हमारा R D R two ultra preset पे टेस्ट करें मतलब फेवर क्वालिटी हाईएस्ट वाला बिल्कुल। और डीएलएसएस हमने यहाँ पे रखा था ऑटो पे। एंड यहाँ पे 90 plus FPS constant like 90 100 भी पहुँच गया था। फेवर क्वालिटी में पहला ऐसा लैपटॉप है जो हमारे को 100 FPS निकाल के दे रहा है हमारे को आरडीआर में। देन लास्टली हमारा मार्वल स्पाइडरमैन डीएलएसएस हमने रखा है यहाँ पे बैलेंस पे, और जो हमारा ग्राफिक्स का प्रीसेट है वो रखा हमने वेरी हाई और इस बार स्पाइडरमैन में रे ट्रेसिंग मैंने कर दी थी ऑन और आप देख सकते हो वेरी हाई सेट कर दिया था उसके नीचे रेजोल्यूशन और डिटेल को। तो उसके हिसाब से हमारे को 60 प्लस एफपीएस मिल रहा है। यूजुअली रे ट्रेसिंग ऑफ़ करते तो 100 के आसपास मिलता है। यहाँ पे 60 टू 70 एफपीएस मिल रहे हैं। तो भाई बहुत बड़ी चीज़ है वेरी हाई प्रीसेट पे रे ट्रेसिंग ऑन पे भी 60 टू 70 एफपीएस आना। तो गेमिंग परफॉर्मेंस डेफिनेटली कोई सवाल उठाने वाली बात ही नहीं है भाई, तगड़ी परफॉर्मेंस है।
तो भाई ये था इसका पूरा review Dell Alienware X17 R2 ये हमारा तीन लाख दस हज़ार का लैपटॉप है। मतलब इन लैपटॉप के लिए कोई कंक्लूजन नहीं होता। They are like the flagship laptops और ये जिनको लेने होते हैं वो लेते हैं। ठीक है? और दूसरी चीज़ परफॉर्मेंस आपने देख ली परफॉर्मेंस में कोई दिक्कत नहीं है। मोर ओवर ये 17.3 इंचेस का लैपटॉप है तो जिनको बड़ा लैपटॉप चाहिए तो वो ही x17 के लिए जाना, वरना इनकी 15 इंचेस वाली सीरीज़ भी आती है। एंड यस परफॉर्मेंस में कोई दिक्कत नहीं है। जो की हाईलाइट्स मुझे इस लैपटॉप के सबसे तगड़े लगे, वो लगा 360 हर्ट्ज का पैनल और मैकेनिकल कीबोर्ड एंड ओवरऑल जो इसकी लुक है। तो बात सिंपल सी है कंक्लूजन क्या ही लोगे? इतना बजट है तो तुम्हें कंक्लूजन की ज़रूरत ही नहीं होनी चाहिए। लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, कुछ चेकआउट करना वहाँ से चेकआउट कर लेना। एंड बस आज की वीडियो के लिए इतना था। पसंद आई वीडियो पसंद आया लैपटॉप क्या अच्छा लगा, क्या बुरा लगा, जो भी है कमेंट सेक्शन में आराम से बिंदास लिख सकते हो। और बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक के लिए बाय।